अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Dragons ecommerce. अच्छा, आज का जो हमारा लेक्चर है ये है basically Amazon to Amazon drop shipping के मुतालिक कि Amazon to Amazon drop shipping चीज़ क्या है, किस तरह वर्क करती है और इसके लिए क्या क्या चीज़ें हमें रिक्वायर्ड हैं। अच्छा, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधा वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, Amazon to Amazon drop shipping से जैसे आपको पता चला है कि ये dropshipping amazon पे ही होगी, तो इसके लिए हमें क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। तो Amazon dropshipping basically non prime से प्राइम, मतलब prime to non prime platform पर होती है, ठीक है। जैसे कि हमारे पास प्राइम मेंबरशिप होती है, उसमें जो पैकेजेस हमें अमेज़न प्रोवाइड कर रहा होता है वो नॉन प्राइम पे नहीं कर रहा होता, ठीक है। तो हम उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं और dropshipping करते हैं अमेज़न पे। तो इसके लिए सबसे पहली चीज़, जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहली चीज़ हमें जो रिक्वायर्ड है वो है बिजनेस प्राइम मेंबरशिप। अच्छा, बिजनेस प्राइम मेंबरशिप क्या चीज़ है? जैसे कि एक होता है सिंपल अमेज़न, ठीक है। आप अमेज़न डॉट कॉम ओपन करते हैं, आपके सामने इंटरफेस अमेज़न का आ जाता है, अमेज़न ओपन हो जाता है आपके सामने, ठीक है। तो वो होता है हमारा सिंपल अमेज़न। एक होता है अमेज़न का बिजनेस प्राइम, ठीक है। अब बिजनेस प्राइम जो होता है ये बेसिकली मेंबरशिप है अमेज़न की, जो इसमें काफ़ी आपको प्लान्स मिल जाते हैं। जैसे कि वन सेवन नाइन डॉलर्स आप पे करते हैं अमेज़न को, तो आपको ईयरली थ्री यूज़र एक्सेस के साथ अमेज़न बिजनेस प्राइम एक्सेस दे देता है, ठीक है। उसके बाद जो चीज़ हमें रिक्वायर्ड है वो है प्रोडक्ट। आप मतलब जो ढूंढने है, प्रोडक्ट हंटिंग करनी है amazon dropshipping के लिए, तो जो भी प्रोडक्ट आपने ढूंढना है, item should be sold by Amazon, ठीक है। अब हमने dropshipping करनी है, प्रोडक्ट ढूंढना है prime to non prime sale करने के लिए, ठीक है। तो जो प्रोडक्ट है उसकी price should be sold by Amazon, sorry, तो वो प्रोडक्ट अमेज़न पे सोल्ड हो रहा हो, मतलब कि जैसा कि आपको मैं एक प्रोडक्ट दिखा देता हूँ, ये आ, मैंने प्रोडक्ट ढूंढ के रखा हुआ था चेक करवाने के लिए, ठीक है। तो आप प्रोडक्ट हंटिंग की वीडियो हमारे चैनल पे पड़ी है, देख सकते हैं कि प्राइम अमेज़न प्राइम पे प्रोडक्ट हंटिंग किस तरह की जाती है, सैम्स क्लब की, और बाकी भी सारा नॉलेज अमेज़न का जो है हमारे चैनल पे पड़ा हुआ है, आप फ्रीली उसे ग्रैब कर सकते हैं। अच्छा, ये हमारी प्रोडक्ट है जो, ये आप जैसा कि देख सकते हैं, ships from and sold by Amazon dot com, ठीक है। मतलब कि ये अमेज़न खुद ही इसको सेल कर रहा है और खुद ही इसको शिप कर रहा है, ठीक है। मतलब कि फुलफिलमेंट भी अमेज़न की है और सेल भी अमेज़न कर रहा है, ठीक है। तो इसका ब्रांड रबर मेड है जैसे कि आप देख सकते हैं, लेकिन इसको सोल्ड और शिप अमेज़न ही कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ हमने ये देखनी होती है amazon dropshipping में। अच्छा, उसके बाद।
सेकंड प्राइस पोजीशन, हमने जैसे कि ये अभी प्रोडक्ट ढूंढ लिया है, ठीक है। अब इसको हमने सेल करना है, लिस्ट करना है अपने अमेज़न सेलर सेंट्रल पे, ठीक है। तो आपने मेक श्योर करना है कि आपकी प्राइस इधर सेकंड पे शो हो रही हो, क्योंकि फर्स्ट पे तो अमेज़न बैठा हुआ है और उससे हमने परचेज करनी है चीज़। अगर हमने पहले पे आना है तो हमें ज़ाहिर है अमेज़न से प्राइस कम लगानी पड़ेगी, अगर कम लगाई तो हमारी ड्रॉप शिपिंग का फ़ायदा नहीं है, वो तो लेने के देने पड़ गए, ठीक है। तो हमने चेक करना है कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो आ, हमारा जो स्टोर है सेकंड पे शो हो रहा है, ठीक है। मतलब कि ये कैसे होगा, अमेज़न के बाद दूसरी प्राइस जो लोएस्ट हो वो आपकी हो, ठीक है। जैसे कि अभी ये पिकअप स्टोर है, ये इधर शो हो रहा है सेकंड पे। आपने सेकंड पे आने के लिए क्या करना है, ये इसने 26.98 प्राइस लगाई हुई है, ठीक है। आपने अगर इसको बीट करना है सेकंड पोजीशन टेक करने के लिए तो आपने 26.98 से प्राइस जो है कम लगानी है, ठीक है। जैसे कि हम इसकी प्राइस अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करके लगा सकते हैं 26, अगर 26.90 लगा सकते हैं। मैं बेसिकली बताने का मतलब ये है कि प्राइस इससे कम होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद price difference from other sellers, ठीक है, वही जैसा मैंने आपको बोला है। आपने जब आप ये इधर न्यू पे क्लिक करेंगे ना, सी ऑल बाइंग ऑप्शंस जब इसके देखेंगे, ठीक है, न्यू पे क्लिक करके कि नौ जो ग्यारह सेलर्स बैठे हुए हैं उनकी प्राइसेस क्या हैं, ठीक है। और आपने उनकी प्राइसेस देख के कि अभी कई होते हैं स्टोर्स, उनकी प्राइसेस कम होती हैं लेकिन वो नीचे शो हो रहे होते हैं, उसकी क्या वजह है, उनकी रेटिंग और उनकी डिलीवरी डेट, ठीक है। तो ये भी इम्पैक्ट करती है। आपने देख लेना कि अमेज़ोन किस डेट को शिप कर रहा है, तो आपने भी वही उसी हिसाब से अपना हैंडलिंग टाइम लगा देना है, ठीक है। और जो प्राइस है वो सब आपने सारी प्राइसेस चेक करके सबसे लोएस्ट लगा देनी है अमेज़ोन के बाद, ठीक है, अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करके। अच्छा, उसके बाद आ गया B S R. B S R ये क्या चीज़ है? बी एस आर मतलब बेस्ट सेलर रैंक, ठीक है, प्रोडक्ट का सेलर रैंक क्या है ये आपने चेक कर लेना है। ये इधर शो हो रहा होता है, ये फोर्टी थाउजेंड से कम होना चाहिए, ठीक है। अभी जैसे इस प्रोडक्ट का twenty nine thousand five hundred and forty है होम एंड किचन कैटेगरी में, मतलब कि ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा है अगर हम इसको करते हैं सेल, ठीक है।
उसके बाद आपने बी एस आर चेक कर लिया कि इसका बेस्ट सेलर रैंक क्या है, और ये याद रखना है कि फोर्टी थाउजेंड से कम हो। अच्छा, उसके बाद आती है target price above four dollar, seven dollar sorry, ठीक है। आपने जो भी मतलब कि जब प्रोडक्ट हंटिंग करनी है आपने amazon dropshipping के लिए, तो आपने ये ख्याल रखना है कि प्रोडक्ट की प्राइस सेवन डॉलर से ज़्यादा हो, ठीक है, प्राइम पे। उसका क्या फ़ायदा है, क्योंकि प्राइस ज़ाहिर है जितनी प्राइस ज़्यादा होगी उतना ही आपका वैल्यू मार्जिन भी ज़्यादा होगा। तो आपका वैल्यू मार्जिन ज़्यादा होगा तो एक्सपेंसेस निकाल के आपको प्रॉफिट ज़्यादा होगा, ठीक है। उसके बाद टारगेट प्राइस हो गई, उसके बाद आती है रेटिंग। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। आपने जब भी कोई प्रोडक्ट ढूंढना है तो उसकी रेटिंग देखनी है, ठीक है। अब उसकी रेटिंग क्या होनी चाहिए, रेटिंग होनी चाहिए उसकी 200 अबव रेटिंग्स होनी चाहिए उस प्रोडक्ट पे, ठीक है, जो आपने हंट करना है। और रेटिंग क्या होनी चाहिए, फोर प्लस, ठीक है, फोर प्लस रेटिंग उसकी होनी चाहिए, फोर हंड्रेड अबव। अच्छा, आगे जो चीज़ आती है वो होती है एफ बी एम में seller seller should be more, ठीक है। मतलब कि अब ये प्रोडक्ट है, ठीक है, एफ बी एम सेलर कौन से होते हैं, जो फुल एफ बी एम आपको पता होगा फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट। अब एफ बी एम सेलर जो होते हैं वो फुलफिल खुद करते हैं, ठीक है, उनकी फुलफिलमेंट खुद की होती है, तो उनको कोई भी शिपिंग अमेज़न नहीं देता, वो खुद प्रोडक्ट प्रोवाइड प्रोवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। अब जैसे ये सारे सेलर इस पे, इस प्रोडक्ट पे एफ बी एम है, तो ये प्रोडक्ट हमारे लिए बेस्ट है, ठीक है, इसको हम कंसीडर कर सकते हैं अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करके, ठीक है। उसके बाद आता है profit should be more than seven dollar, ठीक है। अब कैसे पता चलेगा कि प्रॉफिट सात से ज़्यादा है? अभी पंद्रह परसेंट होती है अमेज़न की फ़ी जो सेलर सेंट्रल सेलर सेंट्रल हमसे चार्ज करता है, ठीक है। अब ये प्रोडक्ट हमने मिसाल के तौर पे लिस्ट करना है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन्टी का, तो हम उसका पंद्रह परसेंट निकाल लेंगे, सारे एक्सपेंसेस निकाल के जो प्राइस हमारी बचेगी उसको इससे माइनस कर देंगे, ठीक है, सेवनटीन पॉइंट नाइन नाइन से। तो अगर हमारा प्रॉफिट सेवन डॉलर से ज़्यादा हुआ तो हम इसको अपने स्टोर पे लिस्ट कर सकते हैं, ये हमारे लिए विनिंग प्रोडक्ट हो सकती है, ठीक है। अब सात डॉलर से ज़्यादा क्यों होना चाहिए? कभी कभार ऐसा होता है कि अमेज़ोन जब ये प्रोडक्ट मिसाल के तौर पे अमेज़ोन बेच रहा है सेवनटीन पॉइंट नाइन नाइन में, अभी हमने तो लिस्ट कर दी अपने हिसाब से प्राइस देख के, ठीक है, कि इसकी प्राइस हमने लिस्ट कर दी ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन्टी। अब जब अमेज़ोन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इसकी या प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है, ठीक है। उसके लिए काफ़ी टूल्स हैं, हमारे चैनल पे वीडियोस पड़ी हैं, आप देख सकते हैं सारी अमेज़ोन की। तो उसके लिए हम टूल भी यूज़ करते हैं कीपा और वैसे भी आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगर अमेज़ोन प्राइस ज़्यादा कर दे, मतलब कि अभी अमेज़ोन ने तो प्राइस कर दी इसकी जी ट्वेंटी, तो हम ट्वेंटी सिक्स में बेच रहे थे, हमारा प्रॉफिट सेवन डॉलर आ रहा था। अब प्राइस तो ज़्यादा होगी, अभी ज़ाहिर है अमेज़ोन फीस भी लेगा ये वो, तो उस उस लिए हम जो प्रॉफिट होता है वो एट डॉलर या सेवन डॉलर से ज़्यादा रखते हैं, ताकि अगर अमेज़ोन प्राइस बढ़ा भी दे तो हमें नुकसान ना हो। अगर हम अब हमारा डॉलर दो डॉलर मिसाल के तौर पर प्रॉफिट आ रहा है, हमने ये प्रोडक्ट लिस्ट की हुई है, अमेज़ोन ने प्राइस बढ़ाई इधर से दो डॉलर, ठीक है, अभी हमारा प्रॉफिट तो दो दो डॉलर था, वो उन दो डॉलर से कट गया। जो फीसेज हैं हमारी, एक्सपेंसेस सारे अमेज़ोन हमसे ले रहा है, वो हमें मतलब कि हमारा लॉस हो गया, ठीक है। तो इसलिए प्रॉफिट आपने देख लेना है कि वो सेवन डॉलर से ज़्यादा हो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। हमारे चैनल पे आप जाके चेक कर सकते हैं, अमेज़ोन का पूरा का पूरा नॉलेज पड़ा हुआ है, आप फ्रीली उसे ग्रैब कर सकते हैं, कोई भी उसकी फ़ीस नहीं है। और आई डोंट थिंक कि ऐसे कोई भी समझाता होगा जैसे हमारे चैनल पे अमेज़ोन को समझाया गया है। So you can check the channel and subscribe to our channel. Thank you very much. Allah Hafiz.